आप कहीं पर भी कभी भी meditate कर सकते हो in the sense कि इस moment में जो कुछ हो रहा है अगर उसके लिए आप aware हो तो आप meditation में हो it is as simple as that मतलब कि ध्यान करना नहीं है लोग यह समझते है meditation करना meditation कोई करने वाली चीज नहीं है यहार के लिए भी लोग बोलते है प्यार करना प्यार कैसे करोगे तो हो जाता है ओजहित जब हम इस moment में पूरी तरह से होते हैं जब हम पूरी तरह से अवेज़ होते हैं तो क्या करना है अगले कुछ मिनिट्स के लिए तो कि आप यहां पर आए हो तो practically कुछ करना बनता है तो आपको क्या करना है अपनी आखे बंद नहीं करनी है कोई नोटंकी नहीं करनी है करके लिए हराम से टिक करके बैठना है अपनी वैक सीधी रखनी है जो है उसको देखो जो आवा पोचना नहीं है अराम से अवेयर हो जाओ कि यहां पर अभी क्या हो रहा है हम अवेयर नहीं है especially अब तो हम पूरी तरह से virtual world में हैं अपने mobile की दुनिया में ही खोई पड़े हैं पता ही नहीं हमारे आसपास में क्या हो रहा है तो यह meditation आप कहीं भी कर सकते हो कभी भी कर सकत कि क्या होगा एक ऐसी भी stage आजाएगी आपकी life की कि आप कहीं पर भी जाओगी immediately वहां पर जो भी कुछ है वो सब अपने आपको reveal कर देगा आपके सामने आपको एक second में सब कुछ समझ आ जाएगा किसी person से मिलोगे तो एक second में समझ आ जाएगा अब यहां पर कोई जादू कोई बाते नहीं कर रहा हूं मैं समझ in the sense कि जो भी कुछ है एकदम से दिख जाएगा हमें दिखता ही नहीं है हमें पता ही नहीं लगता है यहां पर जो fragrance है उसको पीद करने के कोशिश करो सुनाई दे रहा है क्या सुनाई दे रहा है देखो अब यह चेहर है ली अवाज आई लुटिया किसी ने अभी सभासे अवाज आई हलका हलका कोई हिल रहे हैं वो आवाजे आ रहे हैं अगर आप पूरी तरह से अवेलेबल हो अभी जहां पर जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए तो आपको कॉंसेंट्रेट करने की ज़रवत नहीं है वो सब कुछ आपके पास अपने आप आएगा अवाज के पास आपको जहना पढ़ रहा है आपने आप आ रही है आपके पास तो उसमें जोर लगाने की ज़रवत नहीं है यह को पॉटी नहीं है जहां पर आप जोर लगाने की ज़रवत नहीं है इसलिए जो होता है उसको हम देख नहीं पाते हैं सिर्फ जो नहीं होता है उसके पीछे भागते रहते हैं और अगर आप पूरी तरह से अवेलेबल हो जो है उसके लिए उसी को प्यार कहते है और प्यार क्या है बताओ आपके आसवास में कोई है और आप उसके साथ तो हो लेकिन यहां हो बाहर बाहर से उसके साथ हो ऐसा लग रहा है दोनों को लग रहा है कि वो मेरे साथ है मैं उसके साथ हूँ कोई किसी के साथ नहीं है इसके लड़ाई जगड़े होते हैं आप किसी के साथ relationship में हो अगर आप वहाँ पर टिक करके अराम से बैठ करके देख पाओ कि उस person को क्या चाहिए अपनी life से तो आपकी relationship अच्छी हो सकती है अगर आपको ये समझ आ जाए कि पूरी तरह से एक जगे पर कैसे होते हैं तो आप वो सब कुछ देख सकते हो जो और लोग नहीं देख सकते हैं जो और लोग के लिए देखना impossible है तो कि वो यहाँ जी रहे हैं आप यहाँ जी रहे हो अगर कोई काम कर रहे होगे तो आपको ऐसी सी चीजे नजर आ जाएंगी जो और लोग को नहीं आ सकती तो चाहे आप जॉब कर रहे हो चाहे बिजनस कर रहे हो मुश्किल है यह यह असान है असान है यह बहुत असान है तो करते क्यों नहीं हो सर किसी ने सिखाया ही नहीं पहले किसी ने इस तरह से बताया ही नहीं किसी ने इसकी importance बताई ही नहीं क्या बताया बस पढ़ते रहो पढ़ते रहो खचरों की तरह लगे रहू सबका interest आपको खचर बनाने में है क्योंकि वो खुद खचर है क्या करेंगे पिचारे दुनिया की कोई भी problem बड़ी से बड़ी आपके लिए बड़ी नहीं होगी अगर आप उस जगे पर टिक करके उस problem को देख पाओ देखने का मतलब ही समझना है समझोगे कैसे कि जो भी आपकी life की problem से उसके solutions कैसे निकालने है जब एक जगे पर टिक करके रुक करके अपनी उन problems को देख पाओगे जब प्रॉब्लम्स अंदर हैं जब बाहर हैं और अगर पूरी तरह से देख पाओ तो क्या उसका solution में काला मुश्किल है यह आसान है इसलिए तो कहता हूं सब आसान है बस ऐसे आराम से बैटना होता है कुछ नहीं करना होता है कही के बार मैं ऐसे घंटों तक बैढ़ा रहता हूं आके खुली होती है जोता नहीं है करने के लिए और नहीं नहीं हाती नहीं हाती सर्फ मेडिटेशन के लिए इती शांटी की जड़ेत होती है नट रिक्वाइट शोर का लग मजा है मेडिटेशन क्या है पहले यह समझ आया जस्टो बी अविलेबल तो वाट इस नट वाट शुड बी समझ गए ना हमारे अंदर की दुनिया क्या है जो है हम उससे खुश नहीं है इस शुड बी लाइक दिस जो हमारी लाइफ है वो अभी सही नहीं है इस मेडिटेशन